हेलो दोस्तों, लेवल अप यूर लाइफ चैनल में आपका सवागत है आज हम बात करने वाले हैं दुनिया की सबसे बेस्ट बुक जिसका नाम है 10% हैपियर जिसके राइटर है डैन हैरिस चैनल पर नया है तो वीडियो में खोने से पहले चैनल को सबस्क्राइब कर लिजिए क्योंकि हम हमेशा ऐसे ही बेस्ट बुक समरी आपके लिए लाते रहते हैं क्या आपने कभी क्रोध में अपना आपा खोया है क्या आपने कभी क्रोध में ऐसा निर्ड लिया है जिसे आपको बाद में पश्तावा हुआ हो या कभी आपने अच्छे दिन को बरबात कर दिया क्योंकि आप नाराज हो गए थे क्या आप अपनी भावनाओं को काबू करना चाहते हैं अगर उपर के सबी सवालों का जवाब हाए तो बढ़ाई हो इस सबक पढ़कर आप अपने जिंदगी को बदलने वाले हैं तो चलिए जानते हैं, आप जो भी करते हैं उसके लिए इगो जिम्यदार है, हम अक्सर अपने जीवन में सब्द एहम यानि इगो को सुनते हैं, हम सभी ने या रोज अपने जीवन में एक या दो बार सुना है, जैसे आपकी पती आप से कहते होंगे कि आप एहनकारी है, और आप सोचते हैं कि आपका मित्र एहनकारी है, लेकिन असल में इगो क्या है, आइए देखे कि हम अपने रोज की जिंदगी में इगो को कैसे देखते हैं, कुछ लोगों के हिसाब से इगो गर्व का स्रोथ है, जबकि दूसरों को लगता है कि यह आत्म प्रेम या स्वार्थ है, लोग सोचते हैं कि यह खुद की सेवा करना और दूसरे के बारे में परवाय नय करने की आदत है, और वे इसे एक कमी मानते हैं, मनों व्यज्ञानिक तोर पर एगो हमारी नतित्ता और इच्छाओ के बीच की एक कड़ी है, लेकिन एगो की यह परिभासा अभी भी दिल से दूर है, हम इसे गर्व या आत्म प्रेम कह सकते हैं, लेकिन हम यह नहीं बता सकते हैं कि हमारे दिमाग के साथ क्या क्या होता है, जब हम अपने काबू में नहीं होते हैं, जैसे हम भूके नहीं होते हैं, फिर भी फ्रीज को खोलते हैं, आपका इगो आपके अंदर की आ प्रकट करता है, उधारण के लिए अग आपको लगता है कि आप अधिक बयाम कर सकते हैं, लेकिन एक आवाज आती है, मैं बहुत ठका हुआ हूँ, ये आवाज एगो है, आप जो भी करते हैं उसके लिए एगो जिम्मेदार है, आप अपने एगो को काबू करने के लिए अभी भी संतुष्ट और खूश नहीं होगा, जब एगो को हम किसी नए चीज से संतुष्ट करते हैं, तो इसे फिर से एक और चीज की ख्वाइस होने लगती है, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि आपके पास कितनी नए कार या गजट हैं, आपको हमेशा एक नया सरल सब्दों में इगो वह चीज है जो आपको कभी संतुष्ट नहीं होने देगा, इगो वरतमार को छोड़कर भाविस्त के बारे में चिंता करता है और पुरानी बातों के बारे में सूचता है, इस प्रकार यह आपको वरतमार में पूरी तरह से नहीं रहने देता है, आपके संपती और समाजिक इस्तिती से करता है, भले ही आप बहुत धनी और स्मार्ट क्यों नहीं हो, आपका इगो आपसे ज्यादा बैतर किसी को खोज लेगा, आपका इगो आपको अधिक बैतर बनने के लिए उकसाएगा, लेकिन और बैतर होने के बाद क्या आप नहीं, इगो पूरी तरह से खुश नहीं हो सकता, जैसा कि हम देखते हैं कि सबसे अमीर, परसिद और भागिसाली लोग हमेशा आत्मयात्या कर लेते हैं, वे ड्रक्स के आदि हो जाते हैं, और वे अपने जीवन को बरबात कर देते हैं, ऐसा इसलिए होता है क्योंकि उनका इगो उन्हें आधित प्यातर बनने के लिए धक्का देता रहता है, जब भी ऐसा करने में नाकाम हो जाते हैं, तो भी आत्मयात्या करते हैं और ड्रक्स के आदि हो जाते हैं, हम अपने इगो को अपने और दूसरों के परती द्यालुकों का नियंतरित कर सकते हैं, दिहान ह में हमारे द्यालुता और जिम्मेदारियों को बढ़ाने में मदद करता है, इस प्रकार यह हमें वरतमान में रहने और तनाव देने वाले को अंदेखा करने में मदद करता है, जैसे कि एक दिन एक दोस्त ने लेखा को कहा वे कभी सपल नहीं होंगे, उन्होंने इसका सही तरीके से जवाब दिया, वे नाराज नहीं हुए, उन्हेंने अपने बास से पूछा की, वे अपने काम को कैसे सुधार सकते हैं, ध्यान और द्यालुता हमारे दिमाग पर अशर डालती है, हारवर्ड में एक अध्यन में पाये गया कि जिन लोगों ने आठ हपतों तक ध्य ध्यान का अभ्यास किया, उनकी दिमाग के कुछ हिस्सों में एक मोटी सफेश सी चीज पाये गई, ध्यमाग का ए भाग खुद के बारे में चेतना और द्यालुता से संबंदित था, इसके अलामा ध्यान ने तनाव से जुड़े दिमाग के हिस्सों को सिकोड दिया, एक और अध्यान में पाये गया कि जो लोग ध्यान करते थे, वे दूसरी लोगों के साथ ज्यादा समय विताते थे और अधिक हांचते थे, इस तरह हम अपने और दूसरों के लिए द्यालुता का उपयोग कर सकते हैं, दलाई लामा के सब्दों में एक बुद्धिमान स्वार्थी बने एक बेवकूप स्वार्थी नहीं, हमें अपने और दूसरों के प्रति द्यालुता की बेवहार को अंदेखन नहीं करने चाहिए, अपने प्रतिक करोड़ों में सुधार करने से हमें अपने गलतियों को दिखने में, इन्हें मानने में और खुद को माहफ करने में कर सकता है इसी तरह दूसरों के प्रतिक करोड़े में सुधार करना हमें एक बहतर व्यक्त बनाता है अपने एगो को काबो करते समय अपने आपको बहुत ज्यादा मत दवाईए अपने जरूरतों को मत भूलिए अपने एगो को काबो करने का मतलब यह नहीं है कि आप अपने खूद की जरूरतों के बारे में नहीं भोल जाएं। जैसे कि मुनिंद्रा नमक एक भारती सिछक थे जो ध्यान करना सिखा दे थे। उन्होंने अपने छात्रों को सलाह दी कि वे जगड़ा ना करे। उन्होंने चीजों को सरल रखने के लिए कहा। एक दिन एक छात्र ने उनको बजार में देखा वे मुंग फली के लिए एक बैक कीमत के लिए जगड़ा कर रहे थे। जब छात्र ने उनको जगड़ा नहीं करने की याद दिलाई तो उन्होंने कहा। मैंने आपको मुर्ख या गूगा होने के लिए नहीं कहा था। जान कपाट जिनके मुताबिक अपने आपको संतुष्ट करने से आपका मन साफ हो सकता है, यह नए विचारों के लिए कुछ जगय बना सकता है, दस दिन ध्यान करने के बाद लेखक के मन को सांती मिले, उनको अधभूत विचार आने लगे और उन्होंने अपनी नोटबुक उन विचारों से भर दी, अपनी यातरक के दौरान लेखक ने पाया कि वे अपने काम को और अच्छे सिक्कर पा रहे थे, जब उनका मन सांत था, उन्हें पाया कि सफलता के लिए तनाव और कमपडिशन की ज़रूरत नहीं है, एक सांत मन अकेले सफलता हासिल कर सकता है, ध्यान आपको परिस्तितियों को संभालने के लायक बना सकता है, इस सबग में हम दो बातों पर चर्चा करेंगे, ध्यान वास्तों में क्या है, हमें ध्यान क्यों करना चाहिए, आए पहले सवाल पर गौर करें, ध्यान का मतलब है अपनी सांसों पर ध्यान लगाना, ध्यान के समय हम सिर्फ अपनी सांसों पर ध्यान लगाते हैं, हमारा मन इस दवरान यहां वहां भढ़केगा, हमें वापस अपने ध्यान इस पर लगाना है ध्यान एक बहुत आसान तरीका है अब आईए दुसरे सवाल पर ध्यान दे ध्यान हमें बीना कुछ फैसलक किये चीजों को देखने में मदद करता है जैसे कि आपके हाथ में खुजले हो सकती है या पैरों में दर्द हो सकता है आपको बस बीना कुछ किये इस पर ध्यान लगाना है अन्त में आप पाएंगे कि आप और कटीन परस्तितियों को संभालने की लाइक हो गए है आप अपने विचारों और भावनाओं को संभालने की लाइक हो जाएंगे ध्यान के एक महिने बाद लेखक ने अपने जीवन में प्रिवरतन देखना शुरू किया वे अधिक द्यालू बन गए, उनकी चिंतक कम हो गए उन्होंने काम पर गापसब करना कम कर दिया और वे अधिक द्यालू इंसान बन गए इस तरह ध्यान आपकी जीवन को बदलने में आपकी मदद कर सकता है ध्यान सिर्फ दिमाग के लिए ही नहीं यह आपके सरीर के लिए भी बहुत फायदेमंद है हलांकी समय के साथ हमारे हालात बदल गए हैं पर तनाओं का जो असर हमारे सरीर पर होता है वह नहीं बदलता हमारे रक्तचाप को कम करता है इस प्रकार यह हमें घिर्दर रूख से छुटकारा पाने में मदद करता है ध्यान धैरिक को बढ़ाने में भी मदद कर सकता है उधारण के लिए जब आप अपे नोकरी पर जाने के लिए देर हो गए हो और आप ट्रैफिक जामे फस गए हो अप गुस्सा हो जाते हो ध्यान ऐसे मामले में आपके धैर को बढ़ाने के लिए आपकी मदद करता है ध्यान तनाव नसे की लग और धुम्रपान से लड़ने में आपकी सहायता करता है और आखिर में ध्यान दुनिया के सबसे सक्तिसाली चीज आपके दिमाग का उपयोग करने में आपकी मदद करता है अपने दिमाग को उपयोग पर के आप अपनी भावनाओं को काभू कर सकते हैं अपने सवस्थ को बहतर बना सकते हैं और अपना कल्यान कर सकते हैं लेकिन ध्यान एक बार में ही अपने ग्लत विचारो और आदितों से चुटकारा पाने में तो आपको अपनी नकरात्मक भावनाओं को काबू करने के लिए क्या करना चाहिए तारब रैच एक मनुचिक सक और एक बहुत सिच्चिका है वह सलाह देती हैं कि आपको अपनी नकरात्मक भावनाओं को इस्विकार करना चाहिए आप इन्हें इस्विकार करें नकरात्मक भ करने के कई तरीके हैं तारा ब्रेच के अनुसार अपनी नकरात्मक भावनाओं से छुटकारा पाने के लिए चार चरण हैं 1. अपनी नकरात्मक भावनाओं को इस्युकार करें 2. इसे अपने आप में मौजूद रहने दे 3. इससे हो रहे हैं नुकसान को पहचाने 4. और आखिर में इसे छुटकारा पाएं लेखा इन कदमों का इस्तमाल तब किया जब वे अपने प्रमोशन की बारे में चिंतित थी सबसे पहले उन्हेंने खुद को याद दिलाया कि वे चिंतित हैं फिर उन्होंने इस्युकार किया कि चिंतित होना ठीक है फिर उन्होंने पाया कि यह उनको दुखी कर रहा था आखिर में उनने के सोच कर खुद को उन से छुटकारा दिलाए कि वे अपनी चिंताओं से बड़े हैं इस तरह से कोई भी अपनी भावनाओं पर विजय हासिल कर सकता है और बेहतर जीवन जी सकता है ध्यान आपकी काफी हद तक मजद कर सकता है कुल मिला कर अधुनिक जीवन ने हमें बहुत तनाओं दिया है इस तनाओं का हमारे मांसिक और सारीरिक स्वस्त पर खराब असर पड़ता है ध्यान तनाओं से छुटकारा पाने में आपकी साहयता कर सकता है यह आपको संतुष्ट जीवन जीने में मदद कर सकता है मेटा मेडिटेशन के माध्यम से अपने द्यालूता बढ़ाएं अपने दिमाग में अपना साप चित्र बनाएं और दिये गए मंत्र दोहराएं आप खुश रहें, आप स्वस्त रहें, आप सुरच्छित रहें फिर इस मंत्र को दोहराएं इस बार एक प्रियमित्र का ध्यान करके अंतमिस थभी जिवित प्राडियों की कलपना करें और इसे एक बार और दोहराएं तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ इस बुक समरी से आपको जरू कुछने को सीखने को मिला होगा और ये बुक समरी आपको कैसी लगी हमें कमेंट में लिख के बता सकते हैं उसके बाद मिलते हैं नेक्स वीडियो में एक और बेस्ट बुक समरी के साथ थैंक्यू सो मच